गाड़ियों में जो कूलेंट डलता है वो 70 परसेंट वाटर होता है और 30 परसेंट एंटीफ्रीज होता है, तब भी वो ग्रीन क्यों होता है? क्योंकि उसमें बाद में कलर ऐड किया जाता है ताकि अगर वो कहीं से लीक होए तो अलग से दिख जाए। अगर उसमें कलर ना डाला जाएगा तो पूरा ट्रांसपेरेंट होगा।